बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों दीप Electronics LAB में। आपके सामने ये जो LG का 32 इंच टीवी देख रहे हो, ये एक Normal TV है और मैं इस टीवी को कन्वर्ट करने वाला हूँ एक Android TV के अंदर। तो Android TV में कन्वर्ट करने के लिए हमें जो दो तीन चीज़ें हमें याद में रखना होता है, जिसके बाद हमारा पैसा भी बच जाता है, समय भी बच जाता है। तो आज के इस वीडियो के जरिए आपको जानने को मिलेंगे और सीखने को मिलेंगे कि एक Normal TV को Android TV में बदलने के लिए हमें कौन कौन सा टिप्स फॉलो करने होते हैं। देखिए इस टीवी के अंदर दो बोर्ड आपको देखने मिलेंगे, एक तो मदरबोर्ड है, दूसरा पावर बोर्ड है। और इस टीवी के अंदर ये जो पावर बोर्ड देख रहे हो ना, ये पावर बोर्ड पूरा का पूरा खराब हो चुका है। तो अगर हम इसको ठीक करेंगे तो हमें सेम टू सेम मदरबोर्ड लगाना है और सेम मदरबोर्ड लगाएंगे तो हमारा खर्चा लगभग बहुत ही ज़्यादा हो जाएंगे। और सेम कीमत के अंदर हमें मार्केट में ये वाली बोर्ड मिल जाती है, तो इसके अंदर हम इसको लगाएंगे और इस टीवी को एक Android TV में कन्वर्ट करेंगे। तो इस वीडियो के जरिए मैं आपको पहला चीज़ जो बताना चाहूँगा कि अगर आपके टीवी के अंदर पहले से ही पावर सप्लाई अलग से लगा हुआ है तो आप इस टाइप का मदरबोर्ड को लगा सकते हो, जिसको बोला जाता है U eleven type Android motherboard. यही आपके लिए बेस्ट होगा अगर आपके टीवी के अंदर पहले से ही अलग से एक पावर सप्लाई लगा हुआ है। लेकिन अगर आपके टीवी के अंदर कोई कॉम्बो मदरबोर्ड लगा हुआ है ना, तो उसके लिए ये मदरबोर्ड आपके लिए सही नहीं रहेगा। उसके लिए आपको क्या, अगर ये वाली आपको इंस्टॉल करना है आपके कॉम्बो मदरबोर्ड वाली टीवी के अंदर, तो उसके लिए आपको अलग से पावर सप्लाई लगाना पड़ेगा। लेकिन मार्केट में विथ पावर सप्लाई यानी कि कॉम्बो मदरबोर्ड भी मिल जाती है, तो वो भी आप लगा सकते हो। आपको सारे चीज़ सेम टू सेम है, लेकिन आपको ना जो ना कुछ चीज़ें ध्यान में रखना होता है। पहले तो एल वी डी एस केबल, देखिए इस पैनल के साथ जो एल वी डी एस केबल हमारे पहले वाली बोर्ड के साथ लगा हुआ था, वो एल वी डी एस केबल हमारे यूनिवर्सल बोर्ड के साथ नहीं लगेगा। इसके लिए हमें एक अलग से एल वी डी एस केबल की जरूरत पड़ेगी हमारे पैनल के कनेक्टर के हिसाब से। तो हमने देखा कि इस कनेक्टर थ्री पिन का है और इसका जो पावर सप्लाई है ना, ये लेफ्ट साइड में है। तो इसके लिए हमने एक सुइटेबल यानी कि इसको सपोर्ट करने वाला एल वी डी एस केबल यहाँ पे ढूंढा और उसके बाद यहाँ पे मैंने पहले तो कनेक्ट करके देखा और लेफ्ट साइड में इसका पावर सप्लाई था, तो मैं हमने लेफ्ट साइड में लिया। अगर राइट साइड में होता तो हमें राइट साइड का केबल का लेना पड़ता। और इसके बाद देखिए एक साइड तो पैनल में लग गया, दूसरा साइड हमें लग जाएगा मदरबोर्ड के अंदर, क्योंकि ये यूनिवर्सल मदरबोर्ड है और एल वी डी एस केबल भी यूनिवर्सल है, तो सभी टाइप का यूनिवर्सल बोर्ड के अंदर ये वाली एल वी डी एस केबल लग जाएगा। उसके बाद देखिए बोर्ड के अंदर पावर सप्लाई देने के लिए हमने यहाँ पे तीन कनेक्शन करा हूँ, पॉजिटिव, नेगेटिव और बैकलाइट इनेबल करने के लिए यहाँ पे हमने टोटल तीन कनेक्शन करा हूँ। और ये तीन कनेक्शन कहाँ जाएगा, हमारा पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। कैसे कनेक्ट करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप किसी टीवी के अंदर कोई कॉम्बो Android मदरबोर्ड इंस्टॉल करने जाते हो तो ये सारे कॉन्फ़िगरेशन या ये सारे आपको मॉडिफाई करने की कोई भी जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ बोर्ड को आके इंस्टॉल कर देना है, बैकलाइट को लगा देना है, उसके बाद पैनल का कनेक्शन कर देना है, बस हो गया। लेकिन अगर आप यू इलेवन टाइप का बोर्ड को लगाना चाहते हो तो आपको क्या क्या मॉडिफाई करना पड़ेगा, आप ध्यान से देखिए। ये जो पावर सप्लाई देख रहे हो ना, ये पावर सप्लाई क्या है कि इसके अंदर कुछ प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है।
तो प्रोटेक्शन के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक वन के रेजिस्टेंस लगाएंगे और यहाँ पे देखिए कौन सा पिन के अंदर कितना वोल्टेज आना चाहिए, यहाँ पे सारे लिखा हुआ है। तो मैं 3.3 वोल्ट और जो बैकलाइट नहीं यानी कि जो पावर सप्लाई इनेबल के लिए जो सिग्नल है ना उसको हम लोग आपस में कनेक्ट कर देंगे। क्यों कर देंगे? क्योंकि इसके अंदर जब भी हम लोग कोई मतलब एसी सप्लाई इनपुट करेंगे तो ये तुरंत ही तेरह वोल्ट आउटपुट कर देगा, जो कि हमें चाहिए। बारह वोल्ट बारह वोल्ट और तेरह वोल्ट जो भी निकलेंगे वो ये डायरेक्टली हमें चाहिए होता है यूनिवर्सल बोर्ड को चलाने के लिए। तो इसलिए हमें ये वाली एक रेजिस्टेंस ऑन के का रेजिस्टेंस आप लगा सकते हो आसानी से, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो 3.3 वोल्ट का जो पिन था उस पिन के साथ पावर वन जो सिग्नल था ना, जो पिन था, उन दोनों पिन को आ, आपस में हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ एक रेजिस्टेंस की मदद से। और हमने क्यों करा हूँ ये भी मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। तो हमारा पहला काम हो चुका है, पहला नहीं दोस्तों मॉड यानी कि पावर सप्लाई मॉडिफिकेशन का ये हमारा पहला काम, पहले ये करा। और उसके बाद यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें और भी लिखा हुआ है जो कि 12 वोल्ट है और ग्राउंड है, जो हमें कनेक्शन करना पड़ेगा यूनिवर्सल मदरबोर्ड के साथ। हमने तीन कनेक्शन जोड़ा था ना, एक बैकलाइट इनेबल के लिए, पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए, तो तीन कनेक्शन हम लोग यहाँ पे जोड़ देंगे। पॉजिटिव को जोड़ देंगे हमें पॉजिटिव के साथ, जहाँ पे हमें 12 वोल्ट या 13 वोल्ट, क्योंकि जो ब्रांडेड टीवी होता है ना तो 12 वोल्ट के जगह वहाँ पे 13 वोल्ट आउटपुट होता है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे, क्योंकि हमारा यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर आप मैक्सिमम साढ़े तेरह वोल्टेज आप दे सकते हो, चौदह वोल्ट के यानी चौदह वोल्ट से नीचे तक आप इनपुट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए हमने 12 वोल्ट का कनेक्शन कर दिया हूँ और ये कनेक्शन सही से हुआ है कि नहीं, हमने क्या करा और जो मल्टीमीटर से भी इसका कंटिन्यूटी चेक कर लिया, ताकि हमारा गलती से कनेक्शन उल्टा हो गया तो हमारा बोर्ड खराब होने के चांसेस रहता है। इसलिए हमने पहले कनेक्शन करने के बाद इसको एक बार चेक कर लिया। उसके बाद बैकलाइट को इनेबल करने के लिए जो पिन दिया हुआ था उसके साथ भी हमने कनेक्शन कर दिया हूँ और आप देख सकते हो कि हमारा मॉडिफिकेशन का काम कंप्लीट हो चुकी है। तो अब हम इसके अंदर अगर पावर देंगे तो हमारा ये टीवी चालू हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद भी हमें कुछ ऐसा चीज़ करना पड़ेगा ताकि लगे कि हमने इसके अंदर जो मॉडिफाई करा हूँ वो बिल्कुल ओरिजिनल जैसा लगे। इसीलिए हमें जो इंडिकेटर होता है उसका भी कनेक्शन करना होगा, उसके बाद आईआर का कनेक्शन करना होगा। जो इस टीवी के अंदर पहले से ही आईआर ब्लास्टर लगा हुआ है, जो आईआर सेंसर लगा हुआ है, वही सेंसर को हम इस बोर्ड के साथ कनेक्ट करेंगे ताकि कस्टमर को सेटिस्फेक्शन मिले कि इसके अंदर जो पहले से ही आईआर सेंसर लगा हुआ है वही काम कर रहा है। और रिमोट हम तो अलग से देंगे और एलजी रिमोट भी आप इसके अंदर सेट कर सकते हो, लेकिन हम लोग क्योंकि एलजी का जो Normal TV था इसीलिए उसके अंदर डायरेक्ट यूट्यूब वगैरह नहीं था, तो हम लोग इसके जो बोर्ड के साथ जो रिमोट मिला था वही रिमोट को देंगे। तो हमने इस बोर्ड को अभी निकाल लिया हूँ देखिए, और अब मैं इसको रखता हूँ साइड में और इसके जगह पे मैं इस बोर्ड को एक बार टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ कि पैनल के अंदर पिक्चर बन रही है कि नहीं। उससे पहले हमें इसके साथ आईआर सेंसर यानी कि रिमोट को काम कराने के लिए जो हमें कनेक्शन करना पड़ेगा ना, ये हम ढूंढ रहा हूँ। देखिए पहले तो हमने एक ग्राउंड कनेक्शन ढूंढा। ग्राउंड कनेक्शन को हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये जो कनेक्टर दिया हुआ है, एक कनेक्टर को हम कट करेंगे और उसके बाद जो है ना हमारे ये देखिए जो मदरबोर्ड के अंदर ग्राउंड का कनेक्शन था वो हमने कर दिया हूँ। यहाँ पे देखिए आपको पीछे साइड यानी कि इस वाली बोर्ड के पीछे साइड लिखा होता है कि कहाँ से या कौन सी पिन के साथ कौन सी कनेक्शन करना है, तो हमने ग्राउंड का कनेक्शन यहाँ पे कर दिया हूँ। तो ठीक इसी प्रकार से हमें इसका जो रेड सिग्नल का जो इंडिकेटर होता है ना उसका भी कनेक्शन करना हो गया। उसके साथ ही साथ जो हमारा आईआर का कनेक्शन है वो भी करना पड़ेगा और उसके साथ साथ हमें इसका जो पॉजिटिव पावर सप्लाई भी हमें देना होता है उसका भी कनेक्शन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टोटल चार कनेक्शन हमने कर दिया हूँ, ground, positive power supply, IR और इंडिकेशन के लिए। टोटल चार कनेक्शन की हमें जरूरत पड़ेगी, उसके अलावा हमें कोई और कनेक्शन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हमारा कनेक्शन तो कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे लाइन भी आ चुका है, आपने देखा है। तो ये रिमोट भी काम करेगा। स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद आपको इस टीवी के अंदर पिक्चर बन रहा है कि नहीं आपको उठा के दिखाता हूँ। टीवी देखिए हमने स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया हूँ और रिलीज करने के बाद है ना इसके अंदर पिक्चर भी चला के आपको दिखाऊंगा किस टाइप का पिक्चर आपको देख रहे होंगे। उसके साथ ही साथ हमने ये जो बोर्ड को इसके साथ इंस्टॉल करा हूँ, इस बोर्ड को किस तरीके से फ्रेम के साथ लगाओगे ना वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए इसका बैकलाइट जल चुका है और अब इस टीवी को मैं उठाता हूँ। उठाने के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि ग्राफिक्स बना है या नहीं। देखिए android का जो बूटिंग का जो लोगो है ना, ये लोगो आ चुका है। तो हमें थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा क्योंकि जब भी कोई भी android सिस्टम पहली बार ओपन करता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लेता है उसको बूटिंग प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए android लिखा आने के बाद हमें इसका ग्राफिक्स देखने को मिल गया है। android TV भी लिखा आ चुका है, इसके अंदर यूट्यूब, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स सारे कुछ आ चुका है। लेकिन इसका पिक्चर देखिए अप साइड डाउन आ रहा है, यानी कि मिरर प्रॉब्लम आ रहे हैं। तो हम इसका सर्विस मेनू में जाके हम इसको ठीक कर देंगे। इस टाइप का जो भी बोर्ड होता है ना, इसका सर्विस मेनू बहुत सारे होते हैं, हमने अपने वेबसाइट पर डाल के रखा हूँ dipelectronicslab.com, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। और आप इस तरीके से बोर्ड को फ्रेम के साथ अटैचमेंट करके आप फिक्स कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना के रखा हूँ, हालांकि ये दूसरे टीवी का फुटेज है। तो इसी तरीके से हम लोग बोर्ड को फिट करता हूँ टीवी के पीछे की साइड से। तो अगर आप जानना चाहते हो कि ये सारे प्रोसेस कैसे होता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वाले वीडियो का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके देख लीजिए, आपको पूरा पता चल जाएगा कि हमको कैसे करना होता है। तो उसके बाद देखिए कि इस टीवी के अंदर जो पिक्चर है ना, वो पिक्चर किस टाइप से आपको देखने को मिलेंगे। अभी मैं इस टीवी को चालू करने वाला हूँ और चालू करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो android का लोगो आ चुका है। अब बूटिंग होगा, बूटिंग होने के बाद आपको इसके अंदर सारे चीज़ देखने को मिलेंगे, जैसे कि हॉटस्टार, यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, सारे कुछ देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल के लिए ये बूटिंग प्रोसेस कंप्लीट होने देते हैं और आपको इसके अंदर पिक्चर चला के दिखाते हैं। हमारे टीवी के अंदर ग्राफिक्स आ चुका है। अब मैं यूट्यूब पर चलता हूँ और यूट्यूब पर जाके एक थोड़ा सा वीडियो आपको चला के दिखाता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि हमारा ये टीवी के अंदर जो Android ऑपरेटिंग सिस्टम है कितना स्मूथ चलती है। तो इस तरीके से आप अपने Normal TV को android TV में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ऐसा ही अगर आप इन्फॉर्मेटिव वाला वीडियो आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो बना दिया जाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.